हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जो कि बिल्कुल ऑयल फ्री है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। तीन मिनट में बनकर ये तैयार भी हो जाती है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी नाश्ता बनता है ये चीला और उत्तपम तो आपने बहुत बार खाए होंगे। एक बार नई तरह का नाश्ता बनाकर ज़रूर ट्राई करिए। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे और इसमें डालेंगे आधा कप सूजी। मोटी या बारीक आप कोई भी सूजी यूज़ कर सकते हैं। अब जितना हमने सूजी ली है उतना ही हम दही लेंगे। आधा कप हमने दही भी ले लिया है। दोनों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। पानी का यूज़ अभी हम बिल्कुल नहीं करेंगे। दोनों चीज़ों को मिक्स करके आधा घंटे के लिए हम रख देंगे, जिससे हमारी सूजी अच्छे से फूल जाए। अब इधर हम एक बॉल लेंगे और उस पर रखेंगे हम एक स्ट्रेनर। यहाँ पर एक कप हम बेसन लेंगे। आधा कप हमने सूजी ली थी और एक कप हमने यहाँ पर बेसन लिया है। बेसन को अच्छे से छान लेंगे। बेसन को छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे बेसन में जो भी गुठलियाँ होती हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। बेसन हमारा छन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। आधा कप हम इसमें पानी डालेंगे, पर पानी को हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी को हम डालेंगे, जिससे बेसन में जितने भी लम्स हों वो निकल जाएं और इसमें कोई भी गुठली ना पड़े। अच्छे से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम बेसन को मिक्स करेंगे। एक साथ पानी डाल देंगे तो बेसन में लम्स पड़ जाते हैं। और ये देखिए अच्छे से हमने बेसन में को पानी में मिक्स कर लिया है और दो तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से चलाते हुए हम फेंट देंगे, जिससे कि बेसन हमारा हल्का और स्मूथ हो जाए। बेसन अच्छे से फिट जाएगा तो नाश्ता भी हमारा बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। चलिए तो दो तीन मिनट के लिए हम इसी तरह से चलाते हुए बेसन को फेंट लेते हैं। और ये देखिए बेसन कुछ वाइट सा हो गया है। इसको हमने तकरीबन तीन मिनट के लिए चलाते हुए फेंट लिया था। और ये देखिए बेसन का बैटर हमारा कुछ इस तरह का है। ये इतना ही गाढ़ा हमें रखना है। अब इसमें हम डालेंगे नमक। एक चम्मच हमने नमक डाल दिया है और चौथाई चम्मच इसमें हमने चीनी डाल दी है। और साथ में तीन चार बूंदे नींबू का रस भी हम इसमें डाल देते हैं। इनको भी अच्छे से मिक्स करके एक मिनट के लिए हम और फेंट लेंगे, जिससे जो चीनी के दाने हैं वो भी बेसन में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे।
अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई हरी धनिया और ये दो हरी मिर्च कटी हुई। ये आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसको हमने ग्रेट कर लिया है, इसको भी हम डाल देते हैं। साथ में डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। हाथों से रगड़कर अजवाइन को हम इसमें डाल देंगे। बेसन वाली चीज़ में अजवाइन आप ज़रूर डालिए। साथ में डाल दिया है यहाँ पर हमने एक चम्मच हल्दी और चौथाई चम्मच हींग। अगर आपकी हींग स्ट्रॉन्ग हो तो आप हींग थोड़ी कम डालिएगा। और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने सूजी और दही का बैटर बनाकर रखा था, उसको भी हम इसमें डाल देंगे। सूजी फूल चुकी है और बैटर हमारा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अच्छे से सभी को चलाते हुए मिक्स करेंगे। काफ़ी गाढ़ा बैटर है हमारा, इसलिए अब डालेंगे इसमें हम पानी। दो बड़े चम्मच हमने इसमें पानी डाल दिया है, ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे। अच्छे से सभी चीज़ों को चलाते हुए मिक्स करेंगे। बैटर को हम थोड़ा सा गाढ़ा ही रखेंगे। ये देखिए सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक हमने पहले भी डाला था, इसलिए यहाँ पर हमने नमक कम डाला है। अब हम इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच खाने वाला सोडा। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा फ्लफी बनेगा। अच्छे से सोडे को मिक्स कर लेंगे। आप इसकी जगह इनो भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे मेन चीज़, दो बड़े चम्मच तेल। सरसों का तेल छोड़कर आप कोई भी तेल इसमें डाल सकते हैं। तेल आप गरम ही डालिएगा। बेसन की कोई भी चीज़ बनाए तो थोड़ा सा तेल उसमें आप ज़रूर डालिए। इससे जो हमारा नाश्ता बनेगा वो सूखा सूखा नहीं बनेगा। बैटर हो गया हमारा बिल्कुल तैयार। अब हम लेंगे एक छेद वाली इस तरह की प्लेट। सभी घरों में इस तरह की प्लेट होती ही है। थोड़े से तेल से इसको अच्छे से हम ग्रीस कर लेते हैं, क्योंकि हम अपने नाश्ते को स्टीम करेंगे। इधर हमने कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया है। छन्नी को कढ़ाई पर हम रख देंगे। पानी से थोड़ा सा ऊंचा ही हमारा प्लेट होना चाहिए। अब एक बड़ा चम्मच बैटर लेंगे और बीचों बीच हम इसको डाल देंगे। इसको फैलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस गैस की फ्लेम हाई होनी चाहिए और पानी भी हमारा उबलता हुआ होना चाहिए। ऊपर से थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर हमने डाल दिया है, जिससे नाश्ता देखने में बहुत अच्छा लगेगा और इसे तीन मिनट के लिए हम ढककर पकने देंगे। तीन मिनट बाद जब ऊपर की लेयर इसकी सूख जाएगी तब हम इसको पलट के देखेंगे। चलिए तो तीन मिनट हो गए, इसको उठाकर हम देखते हैं।
ये देखिए, ऊपर की लेयर पूरी तरह से सूख चुकी है। कंचली से हल्के से हम इसको छुटा कर देंगे। जब ये पूरी तरह से ऊपर की लेयर सूख जाए तभी आप इसको पलटिएगा, नहीं तो ये टूट भी सकता है। एक नाश्ता बनकर हमारा बिल्कुल तैयार हो गया। इसी तरह से दूसरा नाश्ता भी हम बनाएंगे। वापस से प्लेट पर ऑयल से हम थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। जितनी बार आप नाश्ता बनाएं प्लेट को थोड़ा सा ग्रीस ज़रूर करिएगा। बैटर को डालेंगे और वापस से इस पर थोड़ी सी लाल मिर्च छिड़क के इसको तीन मिनट के लिए ढक देंगे। नीचे आप देखते रहिएगा कि पानी आपका ख़त्म ना हो जाए। इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। अब इधर हम एक तड़का बना रहे हैं। तड़का पैन में हमने एक चम्मच तेल डाला है, उसी में एक चम्मच सरसों और एक चम्मच यहाँ पर हमने सफ़ेद वाला तिल डाल दिया है। तिल और सरसों जब अच्छे से चटक जाएगा तब इसमें हम कुछ करी पत्ते तोड़कर डाल देंगे। तड़का हमारा हो गया है बिल्कुल तैयार और इस तड़के को हम अपने नाश्ते के ऊपर डाल देंगे, जिससे नाश्ता और भी ज़्यादा हमारा टेस्टी हो जाएगा। सारा नाश्ता हमने बनाकर तैयार कर लिया है और इस तड़के को भी हम नाश्ते पर डाल देते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया है। और इसको हमने सर्व किया है धनिया की चटनी के साथ। पीछे से भी हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए कितनी जाली आई है हमारे नाश्ते में और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। और ये नाश्ता है हमारा बेसन का ऑमलेट, चीला और उत्तपम तो आपने बहुत बार खाया है। एक बार आप नई तरह का नाश्ता बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू.